Dhoni finishes off in style.
Bharat और ऑस्ट्रेलिया के बीच अभी चार टेस्ट मैचों की बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी खेली जा रही है। इसके दो मैच हो चुके हैं और दोनों ही मैच को भारत ने जीता है। टेस्ट सीरीज खत्म होने के तुरंत बाद इन दोनों टीमों के बीच तीन वनडे मैचों की सीरीज भी खेली जाएगी, जिसकी शुरुआत सत्रह मार्च से मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में होगी। वहीं बी सी सी आई ने बीते उन्नीस फरवरी को वनडे के लिए अठारह मेंबर्स स्क्वाड का ऐलान कर दिया है, जिसमें घरेलू क्रिकेट में अपने प्रदर्शन से कोहराम मचाने वाले अनुभवी तेज गेंदबाज जयदेव उनादकट को भी शामिल किया गया है। लेकिन इन सब के बीच जो एक बड़ा नाम मिसिंग है वो है bhuvneshwar kumar का। बी सी सी आई ने क्यों भुवी की अनदेखी करनी शुरू कर दी है? क्या अब यह माना जा सकता है कि bhuvneshwar kumar का अंतर्राष्ट्रीय करियर खत्म हो चुका है? आइए आज के इस वीडियो में जानने की कोशिश करते हैं। हेलो एंड नमस्कार, मेरा नाम है प्रशांत और आप देख रहे हैं bejodcricket का यूट्यूब चैनल। bhuvneshwar kumar ने आखिरी बार भारत की नीली जर्सी बाईस नवंबर दो हज़ार बाईस को न्यूजीलैंड के खिलाफ खेले गए टी ट्वेंटी मैच में पहनी थी। उस समय से ही बी सी सी आई सीमित ओवर्स के मैच में उनको मौके नहीं दे रही है। वहीं अब ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ भी उनको स्क्वाड में शामिल न करना इस बात का संकेत दे रहा है कि भुवी उनके दो हज़ार तेईस के वनडे विश्व कप के प्लान में भी शामिल नहीं है। आपको बताते चलें कि bhuvneshwar kumar ने अपना आखिरी वनडे भारत के लिए एक साल पहले दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ खेला था। वनडे के बाद टी ट्वेंटी टीम में भी अब उनके लिए जगह नहीं बन पा रही है। कुछ समय पहले तक bhuvneshwar kumar टी ट्वेंटी और वनडे में भारत के मुख्य गेंदबाजों में से एक थे, लेकिन एशिया कप और टी ट्वेंटी विश्व कप में कुछ खराब मैचों की वजह से उन्हें टीम से ड्रॉप कर दिया गया। अब इन सब बातों से ऐसा लग रहा है कि शायद भुवी अब कभी-कभार ही भारत के लिए क्रिकेट खेलते हुए नजर आएंगे, वो भी विशेष परिस्थिति में। इसमें कोई दो राय वाली बात नहीं है कि इंडियन क्रिकेट में गुटबाजी का भी खेल चलता रहता है। उमेश यादव और प्रवीण कुमार के करियर का हाल भी कुछ ऐसा ही रहा है। अभी टीम इंडिया में उमरान मलिक, अर्शदीप सिंह के साथ मोहम्मद सिराज और हर्षल पटेल है, जिनको लिमिटेड ओवर्स में भरपूर मौका देने की बात हो रही है और दिया भी जा रहा है। वहीं मुख्य तेज गेंदबाज bhuvneshwar kumar पूरी तरह से फिट होने के बावजूद भी टीम में नहीं है। हम अगर बात जसप्रीत बुमराह की करें तो टीम मैनेजमेंट उनको प्लेइंग इलेवन में खिलाने के लिए डेस्परेट दिख रहे हैं, जबकि यह बात हम सभी जानते हैं कि अब वह सीधा I P L में ही फिट होकर लौटेंगे। अभी का टाइम ऐसा है कि बी सी सी आई को दो हज़ार तेईस के आखिर में होने वाले वनडे विश्व कप के लिए अपनी एक कोर टीम बनाने की आवश्यकता है। इसीलिए अभी वह खिलाड़ी टीम में होने चाहिए जो वनडे विश्व कप में खेलने वाले हैं। उमरान मलिक और मोहम्मद सिराज की जगह अभी bhuvneshwar kumar को तरजीह देने की आवश्यकता है, लेकिन यह बात शायद टीम मैनेजमेंट को समझ में नहीं आ रहा है। और इस समय भुवी का टीम में ना होना इस बात का सीधा संकेत है कि वह वनडे विश्व कप के प्लान में शामिल नहीं है। अब देखना यह है कि वो कब भारत के लिए इंटरनेशनल मैचों में अपनी वापसी करते हैं। bhuvneshwar kumar एक जमीन से जुड़े हुए खिलाड़ी हैं जो किसी भी पिच पर अपना जलवा दिखा सकते हैं। इस बात को हम उनके BIOGRAPHY वाले वीडियो में विस्तार से बता चुके हैं। उस वीडियो को आप ऊपर के आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं। bhuvneshwar kumar ने अब तक भारत के लिए इक्कीस टेस्ट, एक सौ इक्कीस वनडे और सत्तासी टी ट्वेंटी मुकाबले खेले हैं, जिसमें उन्होंने टेस्ट में तिरसठ, वनडे में एक सौ इकतालीस और टी ट्वेंटी में नब्बे विकेट झटके हैं। bhuvneshwar kumar का economy rate white ball cricket में सात से भी नीचे का रहा है। उन्होंने भारत को अपने दम पर कई मुकाबले भी जिताए हैं। अगर दो हज़ार तेईस वनडे विश्व कप की टीम में आप bhuvneshwar kumar को देखना चाहते हैं तो हमें नीचे कमेंट में लिखकर बताइए। यह वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर भी कीजिए। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो bejodcricket को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल यानी कि घंटी के बटन को जरूर दबा दीजिए। हम जल्दी मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो के साथ।